तो यह है मिर पास एक खराब ceiling fan और मैं इसको convert करने वाला हूँ remote control smart BLDC fan के अंदर तो अगर आपके पास भी इस टाप का एक खराब ceiling fan पड़ा हुआ है तो उसको आप BLDC में convert कर सकते हो तो इसको smart fan बना सकते हो तो इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना होगा तो चालो करते हैं फटापर से वीडियो को चलो इस टूड़े के अंदर चलते हैं तो आप देख सकते हैं मेरे पास एक खराब fan है और यहां पर जो इसकी motor जल जुकी है और यहां पर देख सकते हैं पूरा ओके है बस इसका motor खराब हो गया है तो हम यहां पर क्या करेंगे सबसे पहले इस fan को open करेंगे तो भायों यहां पर हमने इसको पूरा open कर लिया और आप देख सकते हैं जो motor जल चुकी है इसके अंदर और bearing भी खराब हो चुकी क्योंकि पूरा ना फेन था काफी तो यहां पर यहां पर यह काफी ज्यादा खराब हो चुका है तो यहां पर मैंने इसको अच्छी तरीके से क्लीन कर लिया है और जितनी भी गंदी कीती वह सारी क्लीन हो चुकी है अब आई इस fan को हमें अपर BLDC में कंवर्ट करने के लिए कंवर्जेशन कीट की जूरूत पढ़ने वाली है जो कि मेरे पास इस बोक्स के अंदर पड़ा ह सबस्क्किंट करने के लिए एक जिसके अज़गा सकते हैं इसको आप इसको कंपर फैन के लिए रिमोंट मिलता है अग बहुंड करना काफी जादध सिंपल है कोई बच्चा हँगा तो भी से नएवाले यहां इसब लेंग से नहीं यहां वाले ताकि हमारा जो मोटर काफी स्मूथली चले अब यहां पर इस बेरिंग को में इसका अंदर लगा देंगे इस तरक्य से तो फाइनली यहां पर यहां पर फीट हो चुका है और देख से इस टाप से मॉवमेंट कर रहा है ठीक है अब यहां पर हम क्या करेंगे हमारे जो मेगनेट लगी हुए तो यह मेगनेट को यह जो है इसको खीचने वाला है तो आपको दियान से इसको लगाना होगा और बिल्कुल इसको फिट करना होगा तो यहां पर मैंने इसको इस जगह पर फिट कर दिया है लेकिन आगर आप इसको लगाते हो तो आपको दियान रखन यहां पर सबसे पहले हमारी पीन पर डढ़ यहां पर यहां पर लगा देंगे लगाने के बाद इसको ठोक डिया अभी यहां पर एक प्रोब्लम आरी इसके अंदर कि आप इसके कितना भी बीच में सेंटर में लेलो लेकिन यह जो देख सकतो हो मेगनेट से हलकालका टच आवाज आएगा आपको इस प्रोब्लम को कैसे सोलू करना आपको दिखा देता हूं जैसे आपको देखना है कि हमारा मेगनेट कहां पर टच हो रहा हुगा आवाज सुनका हम पता तो यहां पर आप देख सकतो हो मैंने इसको सोल्व कर लिया है और यहां पर देख सकतो हमारा जो है आरमेजर कहीं भी टैच नहीं हो रहा है यह देख सकतो आराम से घुम रहा है देख सकतो तो अब यहां पर हम इसको पेक करेंगे तो पेक करने के लिए यहां पर इसक्रू क को हम यहां पर लगा देंगे पेले यहां पर जो है इसक्रू लगे हो यह थोड़ से छोटे बढ़ रहे थे क्योंकि यहां पर आप देख सकते हो कि यहां पर थोड़ा इसका अंदर जो गेप बन चुका है इस गेप कर देंगे बाद में तो यहां पर हम थोड़ से लंबे इसक होगा तो यहां पर मैंने इस मोटर को फिट कर दिया और आप देख सकते हो कि बिल्कुल भी आवाज नहीं कर रहे है इसको बिल्कुल पर्फेक्टली हमने फिट किया है अब इसके अंदर हम लगाएंगे कंट्रोलर भायो इस कंट्रोलर की खास बात यह कि यह जो 220 वोल्ट से चल जाएगा आप देख सकतों यहां पर लिखा हो 220 वोल्ट और यहां पर लगा हुआ स्टेप डाउन ट्रांसफोर्मर यह जो मोटर है यह चलने वाली यह बारा वोल्ट के उपर बारा वोल्ट के अंदर और अगर आप डायरेक्ली बारा वोल्ट की सप्लाइब देता हो इस काफी कम आएगा तो अब इसका कनेक्शन हम यहां पर करते हैं यहां पर यह जो पीन दी गई है इस पीन के अंदर इसको लगाना होगा तो अब यहां पर हमारे जो पीन है इसको लगा देते हैं तो यहां पर हम इसको इस टाप से लगा देंगे ठीक है और यहां पर इसको इ देखतम के तो आपसके सबस्ождения होगाऊ qura अरश घिरस्ट देए आट草क इसे पुरी सब्सक्राइए ऑब अब यहां पर इसकर श्रखें उटएंगा के सुवर्फ एक और यहां पर उपर उंड्ड में इसको और है तो हम दो करेंगे गर जैुट यहां पर इसलिए उठाए इसको ताकि जो बोड़ी इससे टच ना हो और यहां पर यह चले तो आवाज ना करें तो यहां पर देखसे तो यह पूरा मार फीट हो चुका है अब यह निकलने वाला नहीं है आपर अब उपर के धकन की जगा पर मैं इसको डारेक्ट लिस टाप से कवर कर दूँगा और यहां पर मार फंके से यह मेच भी हो गया है अब इसको चलाने के लिए यहां पर आपको 2 वायड दिखेंगे एक तो रेड ओर ब्लेक कलर का जो दिखेगा यहां पर मैं 12-0 कि सप्लाइभ नहीं है तो आप 12-0 कि सब्सका सकते हो यहां फिर दाटेट आख़ से चलाने वाला हो बाई यहां पर वकूर माइड 220 वायड के जगो इसको चलाना हो ताकि आप डायक्ले को solar panel से भी चला सकते हो चोटा इंवेटर होता उसे भी डायक्ले आप इसको चला सकते हो अब इन दोनों wire के साथ में हम थोड़ा extra wire connect करेंगे ताकि हमारा जो wire सो तोड़ा लंबे हो जाया और बैटरी वेटरी कनेट कर सके हम तो फाइनली यहां पर आप देख सके तो मैंने जो वायर को थोड़ा लंबा कर दिये हैं यहां पर और हमारा जो सिलिंग फेन है इसकी पंकुडियों को मैंने यहां पर लगा दिया इसके अंदर अब यहां पर हम क्या करेंगे इसको हमारे सिलिंग के ऊपर यहां पर टांग द सब्सक्राइब करना इसके अंदर और यहां पर हमारा जो रिमोंट है इस में आप ओन आफ कर सुछ देख सकते हो इस स्पीड के लिए 1 2 3 4 6 तक देख सकते हो और बीच में बटन दियागा इससे डारेक्ली आप इसको फूल स्पीड पर कर सकते हो निचे के साथ में आप देख स सकते हो यहां पर स्पीड यह भी फूल स्पीड नहीं है इसकी और भाई सब आप देख सकते हो यह बारा वोल्ड की बैटरी पर यह जो फंका है इतनी स्पीड से चल रहा है बीलडी सी मतलब यह बहुत कम करेंट में चल जाता है और काफी अच्छी ठंडी हवा भी देता है देख से प्योगा है यहां पर अगर आप इसको 220 वोल्ड से चला गो इतना स्पीड से घुमेगा है और 12 की बैटरी से चला गो तो भी इतना स्पीड से घुमेगा तो कि वह यह फेन है इस फेन के अंदर 12 की सप्लाई ही चाहिए हम जैसे 220 वोल्ड देंगे तो वह क्या इसको लाइट चली गए यह तो आप बैटरी का यूज़ करके इसको चला सकते हो यहां पर देखते हो तो हमें इन्वेटर के जरोध भी नहीं बढ़ने वाली है और यह जो रिमोंट है यह रिमोंट भी काफी जादा एडवांस है यहां पर जिसे आपने देखा हो टीवी का र आप सो रहे हो अगर अगर आप चाथ कि आप कहीं से भी इसको अपरेट कर सकते हो तो आपको फेएं की तरफ इस रिमोंट को ले जाने की जरोध भी नहीं यह डायेक्ली बटन दबादी यह डायेक्ली चल जाएगा यह यह बागयों यह देख सेकते हैं 12 वाल की बैटरी पर चल रहा है तो यह जो है मतलब बहुत ही कम करेंट खिषता है जो आपका बिजली भी बील है उसको भी कम कर देगा यहां पर तो फाइली आपको यह वाला वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करेंगे जरूर बता देना अगर अच्छा लागों तो लाइक कर देना शेयर कर देना चैनल पर दो सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपको किसी नए टोपिक पर वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट करके जरूर बता दाना मैं जरूर आपके लिए बनाऊंगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो के अंदर जेहिंट जेह भारत बायर वड़ी